देश में C.A. लागू हो गया है इस कानून के लागू होने के बाद भारत के तीन पडोसी राजे बांगलादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से आए गैर मुसलिम शर्णार्थियों को भारत की नागरिक्ता मिल जाएगी जिन में हिंदू होंगे सिख, इसाई, पार्सी बौध और जैन धर्म के लोग होंगे लेकिन नागरिक्ता पाने के लिए इन लोगों को कुछ सरकाली गाइडलाइन्स होंगी जिनका पालन करना जरूरी होगा और नागरिक्ता पाने के लिए ऑनलाइन आवेदन भी करना होगा कुछ जरूरी शर्ते भी होंगी जिसके कि ये आवेदन कैसे करें आईए आपको दस जरूरी सवालों के जवाब दे देते हैं पहला सवाल तो यही है कि किन लोगों को नागरिकता मिलेगी ऐसे शर्णार थी जो 31 दसंबर 2014 से पहले भारत में आकर बसे हैं उन्हें ही नागरिकता मिलेगी जो लोग आवेदन करेंगे उन्हें ये बताना होगा कि वो किस साल बिना दस्तावेज के भारत में दाखिल हुए भारत में आने का दिन और तारीख क्या कोई वीजा या फिर इमिग्रेशन का इस्तिमाल भी किया गया है ये सब बताना होगा आवेदन करने के लिए दूसा सवाल ये है कि CA काम कैसे करेगा? CA के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा जिसके लिए एक वेब पोर्टल बनाया गया है अप्लाई करने के बाद सबसे पहले आवेदन जिला कमेटी के पास जाएगा और उसके बाद वहां से Empowered Committee को भेज दिया जाएगा Empowered Committee ही फैसला करेगी कि नागरिकता देनी है या फिर नहीं देनी है कमेटी के प्रमुक होंगे Census Operations के Director इसके अलावा साथ और सदसे भी होंगे इनमें Foreign, IB, Post Office और इसके अलावा Regional Registration Office और राजिसूचना अधिकारी भी शामिल होंगे तीसरा सवाल ये है कि CEA के लिए कौन से जरूरी दस्तावेज लगेंगे नागरिकता पाने के लिए Schedule 1A के तहट 9 तरह के दस्तावेज लगेंगे जबकि Schedule 1B के तहट 20 तरह के दस्तावेज मांगे गए हैं और Schedule 1C के तहट एक शपत पत्र देना होगा सबसे पहले तो ये बताना पड़ेगा कि इन तीन देशों से आये शरणार्थी किस देश से आये हैं यानि कि इन तीनों देशों में से किसी एक देश के वो निवासी थे ये बात साबित करनी होगी और इसके लिए वहां का Birth Certificate, वहां का Passport, Driving License, Section एक प्रमार पत्र या फिर जमीन से जुड़े डॉक्यूमेंट भी दिखाये जा सकते हैं लेकिन इसके अलावा आवेदन करने वाले भारत सरकार की ओर से जारी किये गए राशन कार्ड, आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड, Driving License, Birth Certificate, बिजली या फिर पानी का बिल, जमीनी दस्तावेज या फिर मारिज सर्टावेज दिखा कर भी आवेदन कर सकते हैं चौता सवाल यह है कि अगर आपके पास दस्तावेज ही ना हो तो फिर आप क्या करेंगे फाम भरने के document होने जरूरी है, आप document ना होने के कारण भी बता सकते हैं कि आपके पास document आखर किस वज़य से नहीं है इसके अलवा अगर आप किसी राज में रह रहे हैं या फिर किसी राज में रहना चाहते हैं तो वहां के नेमों के मुताबिक मूल निवासी सर्टिफेकेट को आप हासिल कर सकते हैं पाच्वा सवाल ये है कि फॉर्म में क्या जरूरी जानकारी भरनी होगी फॉर्म में अपने माता पिता या फिर पती का नाम भरना होगा भारत में आप कब से रह रहे हैं, कहां रह रहे हैं, कौन से देश से आए हैं, किस धर्म से संबंद रखते हैं और भारत में आने के बाद आप काम क्या करते हैं, ये सभी जानकारी देनी होगी बहूं चख़ा सवाल है कि क्या शाधी शुदा लोगों और गैर शाधी शुदा लोगों के लिए अलग-अलग form भरने होंगे इसका जवाब है हाँ अलग-अलग form भरने होंगे web portal पर इसके लिए अलग से form उपलब्द भी कराए गए हैं साथवा सवाल यह है कि अगर किसी का कोई अपराधिक record है, कोई criminal record है तो फिर वो क्या करेगा अगर किसी की कोई crime history रही है तो उसकी जानकारी देनी पड़ेगी अगर सरकार मुनासिब समझेगी तो नागरिक्ता दे दी जाएगी लेकिन नागरिक्ता देने से अगर खत्रा महसूस हुआ या खत्रा महसूस होने का अंदेशा हुआ तो इस आवेदन को कैंसल भी किया जा सकता है आठवा सवाल ये है कि क्या किसी की नागरिक्ता चीनी भी जा सकती है तो इसका जवाब है नहीं बिलकुल नहीं किसी की नागरिक्ता नहीं चीनी जाएगी नवा सवाल ये है कि नागरिक्ता मिल जाने पर नागरिक्ता का सर्टिपिकेट आकर हांसल कैसे करेंगे फॉर्म में अपने बारे में सभी जानकारी सही सही भरने के बाद अपने सिग्नेचर करने होंगे अगर जानकारी जूठी गलत दस्तावेज फर्जी पाए गए तो फॉर्म कैंसिल भी किया जा सकता है अगर आवेदक को hard copy यानि की paper वाला form चाहिए होगा तो वो भी उपलब्ध कराया जाएगा जो नागरिक्ता का certificate होगा उस पर digital रूप से हस्ताक्षर किये जाएगे दस्ताव और अंतिन सवाल ये है कि क्या नागरिक्ता के लिए कोई शर्ट होगी तो इसका जवाब है हाँ होगी नागरिक्ता के लिए आवेदन से पहले एक साल तक भारत में रहना जरूरी होगा और इस एक साल की ठीक पहले के आठ सालों के दौरान भी भारत में कम से कम 6 साल बिताया होना जरूरी होता है आवेदकों को ये जरूर घोशित करना होगा कि मौजूदा नागरिकता को त्याक कर वो भारत की नागरिकता लेना चाहते हैं झाल